कायस्त पुरानों, कथाओं और लेखों के अनुसार कायस्त समाज का जन्म प्राचीन मद्धिकाल में हुआ और माना जाता है ये चित्रगुप्त के वन्शज है ये मराज के अनुरोध पर ब्रह्मा जी ने संसार में मृत्यु का लेखा जोखा रखने के लिए चित्रगुप्त को जन्म दिया था चित्रगुप्त ने दो शादियां की पहली पत्ति का नाम इरावती और दूसरी का नाम नंदनी था इरावती को आठ और नंदनी को चार पुत्र हुए जिनके नाम थे श्रिवास्तव, सूरजध्वज, वालमिक, अस्थाना, माथुर, गौळ, भटनागर, सक्सेना, अंबश्ट, निगम, करण और कुल्ष्रेष्ट और इन ही के वन्शजों को कायस्त कहा जाने लगा इतिहास में पहली बार कायस्त शब्द का प्रयोग 275 एड़ी में कुशान सामराज्जी में किया गया कुशान सामराज्जी में भूमी अनुदान प्रथा यानि लैंड ग्रांट प्रैक्टिसेज और कठिन कर प्रणाली यानि कॉंप्लिकेटड टैक्सेशन सिस्टम का हिसाब रखने के लिए कायस्त समाज को नियुक्त किया गया इसके बाद 4th सेंचूरी में गुप्ता सामराज्जे में राजियों के direct and external matters को देखने के लिए कायस्तों को नियुक्त किया गया सिवन्थ सेंचूरी के बाद कायस्त समाज अलग-अलग समराज्जेयों में अलग-अलग पदों पे काम करते रहे उस समय होम मिनिस्ट्री के सलाहकार, रेविन्यू मिनिस्ट्री और टैक्सेशन डिपार्टमेंट के अधिकारी जैसे इंपोर्टन पोस्ट पर भी कायस्ट कम्यूनिटी के लोग काम करते थे 11th और 12th सेंचुरी में कायस्ट समाज के तीन अलग अलग वर्ग मिलते हैं पहला वर्ग उत्तर भारत के चित्रुप्ट वन्शी कायस्ट जो राज्य का लेखा जोखा समालते थे दूसरा वर्ग महराष्ट के चंद्र सेन्य प्रभू कायस्ट जिने वेदों की स्टडी करने और उन पर रिसर्च करने का काम दिया गया और तीसरा वर्ग बिंगॉली कायस्ट जो ज्यादतर शत्रिय थे और इन्हें राज्य के साशन और प्रसाशन से जुड़े हुए काम दिये गए भारत में मुगलों के आने के बाद फारसी भाषा मुगल सामराज्य की ओफिशिल भाषा बन गई थी कायस्ट कमुनिटी के लोग बहुत प्रोग्रेसिव माइंडसेट के लोग थे उन्होंने बदलते समय के साथ फारसी, उर्दू और अर्बी भाषा सीखी और सिस्टम का हिस्सा बने फेमुस राइटर अबुल फजल के नुसार बंगाल में ज्यादा तर हिंदू जमिदार कायस्ट समाज के लोग थे कायस्ट समाज ने अपने आपको यहीं ठीक सीमित नहीं रखा बलकि ओदेश के अलग-अलग हिस्सों में जाकर बसे जैसे कायस्ट निजाम की कोट में मनसबदार यानी अधिकारी के बद पर काम करने लगे भारत में ब्रिटिश शाषन के समय कायस्ट कम्यूनिटी न सिर्फ पब्लिक अडमिनिस्ट्रेशन का काम करते थे बलकि एग्जेक्यूटिव और जुडीशियल सिस्टम में भी शामिल हुए कायस्ट समाज के लोग कारोबार करने में भी माहिर थे 1911 तक बंगाल और देश के लगभग 40% मिल्ज और फैक्टरीज के मालिक कायस्ट समाज के लोग ही थे अमेरिकन स्कॉलर क्रिश्टन नौवद्जेक के अनुसार मेडीविल पीरियड में 6-13 एडी भारत के कुछ राज्यों में कायस्ट कम्यूनिटी को ब्रहमन माना जाता था और दूसरे राज्यों में उन्हें शत्रिय भी माना जाता था वक्त के साथ कायस्ट समाज आगे बढ़ा और इन्हों ने अपने आपको रिकॉर्ड कीपिंग के कामों तक ही सीमित नहीं रखा बलकि दूसरे कामों में भी अपना नाम रोशन किया कायस्ट समाज ने देश के लगबग हर शेत्र में अपना योगदान दिया है इनके इस योगदान को देश हमेशा याद रखेगा